एक जंगल में एक खरगोश रहा करता था। खरगोश बहुत ही अच्छा और परोपकारी था। वह आवश्यकता पड़ने पर सभी की मदद किया करता था, अतः उसे सभी अच्छा मानते थे और उसको अपना मित्र भी समझते थे। खरगोश भी सबको अपना मित्र ही समझता था, मगर एक दिन संकट में सबकी सहायता करने वाला खरगोश स्वयं ही संकट में पड़ गया। खरगोश के पीछे जंगल के कुछ शिकारी कुत्ते पड़ गए। वह अपनी जान बचाकर भागने लगा। वह भागता रहा। थोड़ी देर भागते भागते वह थक गया और अब उसको दौड़ने की भी सामर्थ्य नहीं थी। उसने मन ही मन सोचा, यदि कोई जल्द ही मेरी सहायता के लिए नहीं आया तो मैं इन शिकारियों द्वारा मारा जाऊंगा। हे ईश्वर, कृपया कर मेरी सहायता करें और मेरे किसी मित्र को मेरी सहायता के लिए इधर भेज दे। तब उसे सामने से घोड़ा आते हुए दिखा। वह झटपट घोड़े के पास गया और उससे बोला, घोड़े भाई, मुझे तुम्हारी सहायता चाहिए, मेरे प्राण संकट में हैं, कृपया कर मेरी सहायता कर दो। मुझे आप अपनी पीठ पर बैठाकर कहीं और ले जाओ। तब घोड़ा बोला, भाई खरगोश, मैं तुम्हारी सहायता तो कर देता, लेकिन मुझे अभी किसी कार्यवश कहीं जाना है अति शीघ्र। वह देखो तुम्हारा मित्र बैल इधर आ रहा है, तुम उससे कहो वह तुम्हारी सहायता जरूर करेगा। इतना कहकर घोड़ा दौड़ता हुआ चला गया। अब खरगोश बैल के पास गया और बोला, बैल मित्र, कृपया मेरी सहायता कर दो, मेरे पीछे शिकारी कुत्ते पड़े हुए हैं, वह मेरे प्राण हरना चाहते हैं, कृपया कर मुझे बचा लो। बैल बोला, मैं तुम्हारी सहायता तो कर देता, लेकिन मुझे अपने अन्य बैल मित्रों से मिलने जाना है, वह मेरा इंतजार कर रहे होंगे। तुम्हारा दोस्त बकरा भी इसी ओर आ रहा है, मैंने उसे देखा है रास्ते में, तुम उससे मदद मांग लो, वह तुम्हारी सहायता जरूर करेगा। खरगोश दौड़ा दौड़ा आगे गया और बकरे के पास पहुंच गया। खरगोश बोला, भाई मेरी सहायता कर दो, मेरे पीछे शिकारी कुत्ते पड़े हुए हैं जो कि मेरी जान लेना चाहते हैं। बकरा बोला, भाई सुनकर बहुत दुख हुआ, मैं तुम्हारी सहायता तो कर देता, लेकिन देखो मेरी पीठ कितनी खुरदरी है, तुम इसमें बैठोगे तो तुम्हें बहुत तकलीफ होगी। वह देखो तुम्हारी मित्र भेड़ भी इसी तरफ आ रही है, वह तुम्हें आरामदायक पीठ पर बैठाकर बचा लेगी, तुम उसके ही पास जाओ। खरगोश अब भेड़ के पास गया और उसने भेड़ से भी मदद मांगी, लेकिन भेड़ ने भी कुछ बहाना बनाकर उसकी सहायता करने से साफ इनकार कर दिया। अब खरगोश बहुत हताश हो चुका था। वह मन में सोच रहा था कि मैंने मुसीबत पड़ने पर सबकी सहायता की, लेकिन अभी मैं संकट में हूँ तो मेरी सहायता कोई भी नहीं कर रहा। यहाँ सब अपने स्वार्थ के लिए ही मित्रता करते हैं। अब उसने सब ईश्वर के भरोसे छोड़ दिया और जाकर एक बिल में छिप गया। कुत्ते आए और फिर जब खरगोश नहीं मिला तो वे वहां से चले गए। खरगोश बहुत दुखी हो गया था। वह फिर अपनी जान बचाकर उस जंगल से हमेशा हमेशा के लिए चला गया। शिक्षा: स्वार्थी मित्रों का होना न होना एक ही बराबर है, क्योंकि वे अपना काम तो निकलवा लेते हैं परंतु आवश्यकता पड़ने पर कभी सहायता नहीं करते।